असलाम लेकुम, तो मेरी स्किन देख रहे हैं, आप बड़ी चमक्ती सी हो रही है, यह इसी वज़ा से हो रही है, जो रेमेडी में आज आपको बताने वाली हूँ, समर्स चल रहे हैं, इसलिए हमारी स्किन बहुत जयादा खराब हो जाती है, पोर्स ओपन हो जाते हैं, जिसक सा फिलकुल पानी डाल के इसो ब्लाइंड करके उसको अच्छी तरह से हमने छान लेना है, पोरा जूस उसका निकाल लेना है, ठीक है, यह जैसे मैं निकाल रही हूं और जो बाकी यह बच जायेगा ना इसको भी हमने जाया करना है इसको हमने बॉडी स्कर्ब के लिए यूज करना है ठीक है या फेस पे भी कर सकते हैं आप कोई अपकी स्किन बेहर जबरदस्त हो जाएगी अब मैंने आलू भी ब्लेंड कर लिया है थोड़ा सा पानी डालना जरूरी होता है यारके गुलाब डालने आप बिल्कुल ब्लेंडिंग के लिए वरना बिल्कुल नहीं होगा तो अब इसको मैंने ब्लेंड कर लिया था अची तर और आपकी स्किन टैनिंग को खतम कर देता है जो डार्क स्पॉर्ट होते है चाहरे पे वो बिल्कुल खतम हो जाते है जो गर्मियों में अकसर हो जाता है और सईहीं नहीं हो रहे होते हैं और खीरा तो आपको पताईए कितना फाइदे मंद हैं हमारी इसकिन पे ग्लो लेकि कि व्लेंडिंग जार में ताके इजी ली हम बरफ वाली जो ट्रे हैं उसके अंदर डाल सकें यह मैंने डाल लिया है और यह क्यूप्स वाली मैंने ट्रे ले लिये जो हम फ्रीजर में रखते हैं अब इसमें सारा एक है करके हम डाल देंगे फ्रीजर में रखने के बाद ओवरनाइट हमें इसने रखना है ताकि यह अच्छी तरह जम जाए और आप फेस वाश करके सुबह उठके कर लें या दिन में किसी भी टाइम आपने एक क्यूब्स निकालनी है और उसको अच्छी तरह से अपने फेस पे रप करना है अगर डाइरिक्ट आपसे नहीं हो रहा है तो आप कोई भी मलमल का कपड़ाय दुबटा या टिशू लगा के फिर उससे इसकिन पे रप कर सकते हैं रप के इसको लगा लें ताकि अच्छी तरह से इसका जो है पूरा ठंडा ठंडा चेहरे पे लग जाए अब यह मैंने रख दिया है अब यह जम चुका है यह मैं आपको दिखा रही हूँ पूरा फ्रीज हो चुके हैं सारे क्यूब्स तो अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन के बिटन को जरूर प्रेस किया करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल सके हैं असानी के साथ यह देखें जबर्दस है क्यूब्स हमारे तयार हो चुके हैं जरूर फीड़ पेक दीजेगा मुझे बताईएगा कि आपको कैसी लगी मेरी रेमेडी यूज की तो आपने आपके स्किन पे क्या सहरुआ दुआओ वे मुझे बहुत याद रखिएगा अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा अला हाफिज